I am Laxmikant Saini. आज हम केमिस्ट्री, आज हम क्लास टेंथ में Non Metal और Non Metal टॉपिक में Chemistry, Non Metal, Metal और Non Metal Chemistry का जो पार्ट है उसमें हम जो आज डिस्कस करना, करने जा रहे हैं उस टॉपिक के अंदर चैप्टर नंबर थ्री में, वो है reactions of the metal with the oxygen. तो यहाँ पे रिएक्शंस जो होती है मेटल के साथ में भी होती है ऑक्सीजन की, और रिएक्शन जो होती है Non Metal के साथ में भी होती है ऑक्सीजन के स-, मेटल, Non Metal की ऑक्सीजन के साथ में भी रिएक्शन होती है। बट मोस्ट प्रोबेबली अब जो ज़्यादा रिएक्शंस होती है वो मेटल के अकॉर्डिंग होती है। तो आज हम मेटल के बारे में डिस्कस करेंगे और अपने एनसीईआरटी में भी मेटल के रिगार्डिंग ही, उम, प्रीफर कर, करा हुआ है, मेटल की ही ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन से ज़्यादा मोस्टली डिस्क्राइब करी हुई है। तो आज इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो metals in the general have the tendency to lose one और more valence electrons while the combining, combining with the other elements. Okay, तो मेटल्स का जो कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, इनकी जो टेंडेंसी होती है वो इलेक्ट्रॉन को लॉस, लॉस करके फटाफट से जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, आउटर आउटर जो सेल होती है, आउटर सेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको फटाफट से ये रिमूव करता है। यहाँ से वैलेंस इलेक्ट्रॉन को ये रिमूव करके, और इसमें टेंडेंसी किसकी होती है, एक कोऑर्डिनेशन, एक बॉन्ड बनाने की कोऑर्डिनेशन होती है मेटल्स के अंदर। Okay guys, the chemical reactivity, the chemical reactivity of the metal is linked to its tendency to lose, lose the electron to form a cation. जो केमिकल जो रिएक्टिविटी होती है मेटल की is linked to its tendency to lose, अपने इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करता है जो केमिकल रिएक्टिविटी होता है, और कैटायन का फॉर्म करता है। ओके, दो चीज़ हमने पढ़ी। फर्स्ट चीज़ क्या थी, जो मेटल होते हैं उनमें जो बॉन्ड बनाने की जो कैपेबिलिटी होती है वो इंटेंसिटी टेंडेंसी इनकी ज़्यादा होती है। ओके, क्यों होती है? आउटर सेल के अंदर मेटल का हमने पढ़ा था, आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, one two three, one two three को, उम, रिमूव करना उनके लिए ईजी होता है मेटल में, और इस वजह से ये अपना बॉन्ड भी अच्छी तरह से बना लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट ये था। सेकंड पॉइंट जो हमने डिस्कस करा, तो the chemical reactivity of the link metal is link to its tendency to lose electron to form the cation. जो मेटल होता है उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे ही वो, उम, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से आउटर सेल से जैसे ही रिमूव हुए तो ये कैटायन अपना बना लेता है। मेटल क्या बनाता है, कैटायन। ओके, तो ये चीज़ आपको पूछ ली जाती है, जब लो इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है तो क्या बनता है, कैटायन बनता है। वन मार्क्स का आपका क्वेश्चन आ सकता है एग्जामिनेशन में, बोर्ड एग्जाम में, प्री बोर्ड एग्जाम में, इनमें आपका क्वेश्चन आ सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। आगे हम डिस्कस करते हैं greater the tendency to lose electron more reactive is the metal. अब इस चीज़ को हम ऐसे समझते हैं, अ, जैसे आउटर सेल के अंदर, अ, किसी भी इलेक्ट्रॉन, किसी भी एलिमेंट के आउटर सेल के अंदर ये इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स यदि इमर्ज आउट होते हैं, यहाँ से रिमूव होते हैं, तो जितनी स्पीड से ये रिमूव होंगे, क्योंकि मेटल में जनरल कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर सेल में, one two three, Non Metal में कितने होते हैं, four five six seven something. Okay, तो इनको रिमूव करना थोड़ा सा हार्ड होता है Non Metal को। Non Metal में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है उनको आउट करना, इनको रिमूव करना बहुत हार्ड होता है, जबकि मेटल के अंदर जो आउटर सेल के अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो वन टू थ्री होते हैं, इनको जनरली अपन सॉरी, <coughs> इनको जनरली, अ, जल्दी फास्ट, फास्ट ये रिमूव हो जाते हैं, इस वजह से इनका बॉन्ड भी अच्छे तरीके से बनता है। ग्रेट, तो इसमें ये दिया हुआ है greater the tendency to lose electron more reactive is the metal. जितनी ग्रेट, उम, टेंडेंसी लॉस इलेक्ट्रॉन की होगी उतना ही वो जो मेटल होगा वो ज़्यादा रिएक्टिव होगा। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें reaction of the metal with the oxygen. हमने शुरू में स्टार्टिंग में पढ़ा था कि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे मेटल की ऑक्सीजन के साथ में जो रिएक्शन है। जो टॉपिक अभी पढ़ रहे हैं हम रिएक्शन पढ़ रहे हैं मेटल की, Non Metal की यहाँ पे एनसीईआरटी में, आपके एनसीईआरटी में कम दिया हुआ है और ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं है। तो हम सबसे पहले मेटल के बारे में, ऑक्सीजन की जो रिएक्शंस होती हैं उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। Almost all metals combine with the oxygen to form the metal oxide. जितना भी मेटल होते हैं, जितना भी मेटल होते हैं वो ऑक्सीजन के साथ में कंबाइंड होके वो क्या बनाते हैं, मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। जनरल फॉर्म क्या होती है इसकी रिएक्शन की, मेटल ऑक्सीजन से कंबाइंड होता है और मेटल ऑक्साइड बनता है। अब यहाँ पे एक्सेप्ट है alkali metals such as the sodium, potassium <coughs> sorry and alkaline earth metals such as the magnesium, calcium. The reaction is slow at the room temperature. तो इस चीज़ को समझो आप। सबसे पहले तो इसमें पॉइंट आया कि अल्कली मेटल्स क्या होता है। फर्स्ट पॉइंट क्या है, अल्कली मेटल्स, और सेकंड पॉइंट जो क्या है, अल्कली अर्थ मेटल। तो इन दोनों में डिफरेंस है। जो पीरियोडिक टेबल है आपकी, जो फ-, फर्स्ट जो ग्रुप है, ग्रुप फर्स्ट होता है, यहाँ पे जो फर्स्ट ग्रुप होता है, यहाँ पे, ए, जो सोडियम है, पोटेशियम है, जितने भी यहाँ पे जो फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं, अल्कली मेटल्स। जो सेकंड ग्रुप होता है आपके पीरियोडिक टेबल में, जो सेकंड ग्रुप होता है उसके अंदर जितने भी होते हैं मैग्नीशियम, कैल्शियम वगैरह, इसमें लिखा हो ना मैग्नीशियम, कैल्शियम, सेकंड ग्रुप के ये एलिमेंट होते हैं, तो इनको क्या बोलते हैं हम, एल्केलाइन अर्थ मेटल। क्या बोलते हैं, एल्केलाइन अर्थ मेटल। ओके, तो इसमें दिया हुआ the reaction is slow at the room temperature. इनकी जो रिएक्शन होती है वो रूम टेम्परेचर पे थोड़ी सी स्लो होती है। ओके, नेक्स्ट हम आगे बढ़, नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। तो sodium and potassium react, uh, vigorously with the oxygen at the room temperature and the catches fire. अब ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको इस चीज़ के बारे में शायद पता हो थोड़ा बहुत। जो सोडियम और पोटेशियम है वो जो रिएक्शन करता है वो बहुत ही फास्ट करता है। जैसे अपन हाथ में लेते हैं वो ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट कर जाता है। जैसे अपन सोडियम को हाथ में लेते हैं, अपने हैंड पे, आ, पाम पे रखते हैं, वैसे पाम पे रखते हैं तो ये फास्टली, बहुत ही फास्टली ये रिएक्शन कर लेता है ऑक्सीजन के साथ में और ये जलने लग जाता है, ये बर्न होने लग जाता है। तो ये एग्जामिनेशन में मोस्ट प्रोबेबली सब जगह पूछा जाता है और मोस्टली ये रिपीटेशन वाला क्वेश्चन है। ओके, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ये आपको पूछा ही पूछा जाएगा। ओके, This is the reason why sodium and the potassium are the kept under kerosene. यही रीजन है कि हम जो सोडियम और पोटेशियम है उनको हम केरोसिन में रखते हैं। ये स्टेटमेंट पूछते हैं एग्जामिनेशन में, क्या स्टेटमेंट पूछेंगे आपसे कि ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जिनको हम केरोसिन में रखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये है, तो इसका आंसर क्या होगा, हम्म, sodium and potassium. Second question पूछ लिया, जैसे, अ, वो एलिमेंट जिनको केरोसिन में रखते हैं, अ, उनका नाम क्या होता है, तो उनका नाम क्या होता है, एल्कली Metal. क्या होता है, एल्कली Metal. ओके, तो ये दोनों क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो गए। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपको पूछा ही जाएगा, सोडियम और पोटेशियम का मैक्सिमम आता है क्वेश्चन एग्जामिनेशन में। तो इसकी हम रिएक्शन भी देख लेते हैं। जैसे आपको कोई क्वेश्चन पूछ लिया तो उसके अंदर आपको रिएक्शन भी लिखनी है। ओके, तभी आपको बोर्ड मा-, बोर्ड के अंदर अच्छे मार्क्स आप आएंगे, क्योंकि टेंथ है, टेंथ बोर्ड के अंदर आप एग्जाम्पल दोगे तभी आपके पूरे मार्क्स देंगे। नहीं जैसे तीन नंबर का क्वेश्चन दे दिया कि केरोसिन में किसको रखते हैं, तो उस क्वेश्चन का आंसर अपने को के-, रिएक्शन के द्वारा भी देना है और उसको बैलेंस भी करना है रिएक्शन को। ओके, तो इसमें है four N A plus O two A tends to two N A two O. Okay, ये इसकी रिएक्शन है और ये सोडियम ऑक्साइड बन गया है। ओके, और ये सोडियम क्या है, एल्कली ग्रुप का Metal है। सोडियम क्या है, एल्कली ग्रुप, एल्कली ग्रुप का Metal है। और इसकी ही जो अपन ने प्रॉपर्टी पढ़ी थी, ये बहुत ज़्यादा रिएक्शन करता है ऑक्सीजन के साथ में और सोडियम ऑक्साइड ये बना देता है। ओके, बहुत फास्ट रिएक्शन होती है, इसलिए इनको केरोसिन में रखते हैं। अब इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, तो हम आगे बढ़ते हैं similarly for the potassium. Potassium के साथ में भी सेम ही होता है जैसा हमने सोडियम के साथ में देखा, reaction of the copper with the oxygen. अब जो कॉपर की ऑक्सीजन के साथ में जो रिएक्शन होती है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। टू सी यू कॉपर है प्लस ओ टू, जो ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन होती है वो twice of C U, copper oxide बनाता है। ये क्या है, कॉपर ऑक्साइड। इसका नाम पूछ लेते हैं, आपको वन मार्क्स का नाम दे दिया सी यू ओ, इसको क्या बोलते हैं बताइए, कॉपर ऑक्साइड बोलते हैं। जनरली एक, एक, एक मार्क्स का आपको क्वेश्चन दे दिया, तो कुछ भी पूछ सकते हैं एग्जामिनेशन में, आपको पता है एग्जामिनेशन में कुछ भी पूछ सकते हैं। आपको डिटेल एनालिसिस करनी पड़ेगी कोई भी चैप्टर की, आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो उसको कॉन्सेप्टली, कॉन्सेप्ट में आप समझो। कोई भी चीज़ को आप देख रहे हो तो कॉन्सेप्ट वाइज आप पढ़ते रहो उन चीज़ों को, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। और इन फ्यूचर आपको यदि बीटेक वगैरह करना है और आगे आपको साइंस बैकग्राउंड में जाना है तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। अब इसके अंदर हम देखते हैं this copper oxide form is the black in colour. जो ये हमारे, ओ सॉरी, जो हमारे यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड बना है वो कॉपर ऑक्साइड कलर में ब्लैक होगा, कॉपर ऑक्साइड कलर में ब्लैक होगा। ये आपको एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं।
अब हम जो अब डिस्कस कर रहे हैं, नेक्स्ट वाली दो स्लाइड है जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो एग्जामिनेशन में मोस्ट प्रोबेबली पूछी जाती है। यहाँ पे जो ये टॉपिक है रिएक्शन वाला, इनमें से जनरली क्वेश्चन पूछते हैं। ओके गाइज, और ये आपका टेंथ बोर्ड है और आपको पता होना चाहिए कि टेंथ बोर्ड में कौन-कौन सी चीज़ें आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उनको हमें याद करना ही करना है, चाहे और, और चीज़ों को हम स्किप कर सकते हैं एक बार के लिए, बट जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं, इम्पोर्टेंट जो रिएक्शंस हैं, उनको हमें याद ही करना है। तो <clears throat> ये मोस्ट इम्पोर्टेंट रिएक्शन है एल्यूमिनियम की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ में, ये एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। Four A L aluminium plus three O two twice of L two O three. Okay, ये आपको एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनता है और ये मोस्ट प्रोबेबली एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। We know that metal oxides are basic in the nature, but there are the some metal oxides which show the both basic and the acidic property. ये जनरली जो क्या होते हैं, जो मेटल ऑक्साइड बनते हैं, एल्यूमिनियम क्या है, मेटल ऑक्साइड जो भी बनते हैं, मेटल ऑक्साइड हमेशा बेसिक होते हैं, नेचर में बेसिक होते हैं। और आपको बेसिक और एसिड का तो पता होगा, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन में दे देता हूँ एसिड और बेस के बारे में, आपके लिए हेल्पफुल होगा। ये पीएच स्केल होता है, आपने पढ़ा होगा शायद, ये पीएच स्केल होता है, यहाँ वन से मार्किंग फोर्टीन तक होती है। ओके, यहाँ पे मार्किंग होती है और ये मार्किंग जो होती है तो इसके अंदर क्या होता है, जो यहाँ पे मार्किंग होती है सेवन यहाँ का न्यूट्रल पॉइंट होता है, यहाँ पे ये एकदम न्यूट्रल एलिमेंट होता है। और उसके अलावा जैसे सिक्स है, फाइव है, पीएच स्केल फाइव आ रहा है, फोर आ रहा है, जो भी आ रहा है, जितना नीचे की तरफ आ रहा है वो एसिडिक नेचर होगा, लेस देन सेवन, और जो ग्रेटर देन सेवन होगा वो बेसिक इन नेचर होगा। क्या होगा? Basic in nature. Greater than seven basic in nature और less than seven acidic in nature. Okay, और जो सेवन पर होता है वो न्यूट्रल होता है। ए, कोई भी सॉल्ट होता है वो एकदम न्यूट्रल होता है, सेवन पर उसका ए, वो होता है, सेवन पर इसका पीएच स्केल होता है। ओके, और आपका एक काम है, जो पीएच स्केल मैंने अभी बताया उसके आपको एग्जांपल्स लिखने हैं। ओके, आपका ये होमवर्क है, एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स लिखने हैं। एसिड, एसिड के कौन-कौन सी चीज़ें हैं, जैसे लेमन है वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे हमारे जो डेली रूटीन के अंदर हम खाते पीते हैं, जो भी हम लेते हैं, उनमें एसिडिक नेचर के होते हैं। तो आपको ये सर्च करके आपका होमवर्क है एसिडिक और बेसिक नेचर में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, तो ये आपको नोट आउट करके आपको लिखना है इन चीज़ों को। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें। तो ये क्या बोलना चाह रहा है सबसे पहले कि जो, जो मेटल ऑक्साइड होते हैं ये जनरली तो बेसिक नेचर में होते हैं, बट कुछ मेटल ऑक्साइड सम कंडीशंस हो जाती है जिसमें क्या होता है, ये बे-, बेसिक भी हो सकते हैं और एसिडिक नेचर भी हो सकता है। और जो एसिड और बेसिक, एसिडिक और जो बेसिक नेचर इनका होता है वो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, उस चीज़ को हम बोलते हैं एम्फोरे-, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बोलते हैं। अब ये चीज़ हमारे पास में आ गई कि बेसिक और एसिडिक दोनों भी हो सकते हैं, तो ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक ऑक्साइड किसे कहते हैं? The metal oxides which reacts with the both acid and as well as the base to produce the salt and the water are known as the amphoteric oxides. समझ गए आप? जो मेटल ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड यदि रिएक्शन कर रहा है एसिड या फिर मेटल, मेटल ऑक्साइड है वो बेस से रिएक्शन कर रहा है और आगे की तरफ क्या दे रहा है, सुन-, देखो जैसे मेटल मेटल ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड प्लस एसिड के साथ में मिलके हमें क्या दे रहा है, सॉल्ट और वाटर। और उसी तरह, अ, मेटल ऑक्साइड है, यहाँ पे एसिड दे दिया था हमने, यदि बेस से रिएक्शन करवाई हमने तो ये भी सॉल्ट एंड वाटर दे दिया। तो यहाँ पे जो ये है वो एसिड, एसिड ये बेसिक, यदि बेसिक से रिएक्शन करवाया तो ये एसिडिक नेचर हो जाएगा, और यहाँ एसिडिक से, एसिड से रिएक्शन करवाई हमने मेटल ऑक्साइड की तो ये क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। ओके, ये एसिड है तो ये बेसिक नेचर का हो जाएगा। तो दोनों प्रॉपर्टी आ गया ना मेटल ऑक्साइड के अंदर। यदि हम एसिड से रिएक्शन करवा रहे तो बेसिक आ रहा है, और यदि बेसिक से नेचर रिएक्शन करवा रहे हैं मेटल ऑक्साइड की तो वो हमारा एसिडिक नेचर का हो रहा है। ओके, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। और एम्फोटेरिक के हमें एग्जांपल भी देना, यदि थ्री मार्क्स का आपके क्वेश्चन आ गया एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं तो ये डेफिनेशन लिखनी है। इसके बाद में एग्जांपल में एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, और उसके बारे में हम आगे भी चीज़ें लिख सकते हैं। ये सारी चीज़ें रिएक्शन आपको लिखनी पड़ेगी तभी आपके फुल, आ, फुल मार्क्स आएंगे। जैसे aluminium oxide reacts with the acid and the base follows as L two O three plus six H C L tends to two L C L three और एच टू ओ। यहाँ पे ये सॉल्ट है, यहाँ पे ये वाटर बन गया, यहाँ पे एसिडिक लिया तो इसको हम क्या करेंगे, मेटल जो ऑक्साइड है ये बेसिक नेचर का होगा, ये एसिड है तो ये बेसिक, ओके, उल्टा हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा। ओके, उसी तरह एल टू ओ थ्री ये कोई ऑक्साइड है, उसको हमने एन से रिएक्शन करवाई तो वही जो एन एल ओ टू जो बन रहा है ये सॉल्ट है और ये वाटर है। तो हमने यदि बेसिक एन ओ एच क्या होता है, बेसिक होता है एन ओ एच, आप इसको सर्च करना एन ओ एच क्या होता है, इसका पी एच स्केल क्या होता है। ओके, ये आपका काम है। एच सी एल का भी आपको देखना है कि इसका पी एच स्केल क्या होता है, सर्च करना गूगल पे आपको मिल जाएगा, बुक्स में आप देखना, बुक्स में भी मिल जाएगा पी एच स्केल कितना होता है। ये एसिडिक कैसे है, ये लेस देन सेवन पी एच स्केल आएगा इसका तब एसिडिक होगा, और ये बेसिक है तो इसका ग्रेटर देन सेवन स्केल आएगा पी एच स्केल, तभी ये बेसिक होगा। तो यदि ये base L two O three metal oxide से यदि रिएक्शन कर रहा है तो ये एसिड होगा। ओके, अपोजिट, और बनाएंगे क्या ये salt and water. Okay guys, अब हम आगे बढ़ते हैं।
Most metal, most, uh, metal oxides are insoluble in the water. जो मोस्ट जो मेटल होते हैं वो इनसॉल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, वाटर में इनसॉल्यूबल होते हैं। But some of the these dissolve in the water from the, uh, form alkali. Okay, most of the जो, उम, मेटल ऑक्साइड होते हैं वो वाटर में सॉल्यूबल नहीं होते हैं। वो वाटर में तो वो, वो मिक्स, सॉल्यूबल का मतलब मिक्स होना, ओके, वो वाटर में मिक्स नहीं होते हैं। जबकि but some of these dissolve in the water to form the alkali. और कुछ जो मेटल ऑक्साइड होते हैं वो वाटर में डिजोल्व हो जाते हैं, वाटर में डिजोल्व होके वो एल्कली बना देते हैं। Okay, sodium oxide and potassium oxide dissolve in the water to form the alkali. जो सेकंड ऑप्शन हमने देखा था कि कुछ इनसॉल्यूबल होते हैं और कुछ क्या होते हैं डिजोल्व हो जाते हैं और, ए, फॉर्म एल्कली बना देते हैं। तो उसके अंदर हमारे जो एग्जाम्पल है सोडियम ऑक्साइड का और पोटेशियम ऑक्साइड का, दो एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, सोडियम ऑक्साइड और पोटेशियम ऑक्साइड। जो एल्कली बनता है। N A two O plus H two O, यहाँ पे जैसे रिएक्शन हुई एन ए ओ एच बना दिया। उसी तरह K two O plus H two O K O H बना दिया। ओके, ये एल्कली बन गए यहाँ पे, एल्कली, अ, सोडियम का, उम, के जो पोटेशियम है, तो ये एल्कली बन जाते हैं यहाँ पे। ओके गाइस, इन चीज़ों को आप रिकॉल करना और रिपीटेशन, इस चीज़ का आप जितना रिपीटेशन करोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा और आप कभी इन चीज़ों को भूलोगे नहीं। एग्जामिनेशन से पहले एक दो बार जब हम रिपीट करते हैं कोई भी चीज़ को तो उससे हमें ये चीज़ें, अ, फिक्स रूप से हमें एग्ज़ाम में भी याद रह जाती है। बहुत सारे हम रिएक्शंस रिटर्न करते हैं नोटबुक के अंदर, नोटबुक में हम इन चीज़ों को राइट करते हैं कि हाँ कौन-कौन सी रिएक्शंस लिखी थी। इन चीज़ों का पढ़ने का एक तरीका होता है, ऐसे नहीं कि आप हाँ बस एक बार पढ़ लिया। इन चीज़ों को लिखो, कौन-कौन सी रिएक्शन होती है, एल्यूमिनियम के साथ में रिएक्शन कौन, कौन सी होती है, सी ओ की रिएक्शन कौन सी होती है, इन चीज़ों को बैलेंस करना सीखो। और जितना आप रिपीटेशन करोगे इन चीज़ों का उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और जैसे आप लिखोगे वहाँ पे हंड्रेड, उम, जितने मार्क्स आपका आउट ऑफ, अ, कंप्लीट मार्क्स आपके गेन होंगे। Okay, at ordinary temperature, ordinary temperature the surface of the magnesium and aluminium zinc it is are covered with the thin layer of the oxide which prevents the metal from the further oxidation. Okay, मतलब नॉर्मल जो टेम्परेचर होता है वहाँ पे मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम की, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम और जो जिंक है वो एक ऑक्सीडेशन की लेयर से, ऑक्सीडेशन की लेयर उनके ऊपर रहती है। ओके, नॉर्मल टेम्परेचर पे, which prevents the metal from, from, uh, further oxidation, जिससे क्या होता है इनमें फर्दर ऑक्सीडेशन के लिए प्रिवेंट रहती है। फर्दर जिसमें अब मॉइस्चर वॉइस्चर डाल दिया, मॉइस्चर में है ये, मॉइस्चर के अंदर है, तो मॉइस्चर का इसका इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि इस पर पहले से ही ऑक्साइड की लेयर चढ़ी हुई है। ओके गाइज, इस वजह से अपन कभी भी यूज़ करते हैं ना इन मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और जिंक को, तो इनसे सबसे पहले इनको सैंड पेपर से हमें रफ करना पड़ता है, जिससे कि ये चीज़ें, हम्म, हमें गेन हो पाती है प्योरली रूप से। ओके, सेकंड पॉइंट है यहाँ पे, iron doesn't burn on the heating but iron filling, uh, filings burn, uh, vigorously when the sprinkled on the flame of the burner. Okay guys, इस चीज़ का आप, अ, देखना, उम, कि क्या होता है ये चीज़ें आयरन, आयरन के बारे में, ये बर्न होता है तब हीट प्रोड्यूस और इसकी रिएक्शन कैसे होती है। और उसी तरह थर्ड जो हमारा पॉइंट है, copper doesn't burn but the hot metal is coated with a black coloured layer of the copper oxide. तो इसके अंदर क्या है, जो कॉपर है जनरली ये बर्न नहीं होता, बट कोई भी हॉट मेटल है उसके साथ में ये काला कलर तो ब्लैक कलर तो ये दे ही देता है। ओके, एक लेयर बना देता है और कॉपर ऑक्साइड का, अ, कॉपर ऑक्साइड बन जाता है ब्लैक कलर का, जो हमने देखा था सी यू ओ बन जाता है, अ, कॉपर ऑक्साइड बन जाता है, तो वो इस वजह से ही बनता है, वो ब्लैक कलर का होता है। ओके, और सिल्वर और गोल्ड है don't react with the oxygen even at the high temperature. कितना ही टेम्परेचर ले लो बट ये ओ-, ऑक्सीजन के साथ में ये सिल्वर और गोल्ड रिएक्शन नहीं करते हैं। बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होगा तभी ये पॉसिबल होगा कि हाँ ये रिएक्शन रिएक्ट कर पाएंगे, ऐसे ये रिएक्ट नहीं कर पाते हैं। Uh, okay guys, hope you like it that video.